Hello friends, welcome back to my channel Random Videos with NISHI और मैं हूँ निशी। दोस्तों, आप मुझे अभी नाइट ड्रेस में देख पा रहे हैं क्योंकि आज मैं आपके साथ अपना night skin care routine share करने वाली हूँ। तो दोस्तों, अपना नाइट स्किन केयर जो भी आप रूटीन रखते हैं उसे बहुत ही ज्यादा इजी रखिए ताकि आप इसे रोजाना फॉलो कर सकें, क्योंकि रोजाना फॉलो करेंगे तभी तो आपको बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे, उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आप अपने स्किन पे देख पाएंगे। तो मैं भी अपना स्किन केयर जो है बहुत ही इजी रखती हूँ और वो स्टेप्स रखती हूँ जो मैं रोज फॉलो कर सकती हूँ। तो दोस्तों, मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ कि मेरी skin care night skin care routine क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको पहला स्टेप जो आपको फॉलो करना है वो है कि you have to remove the dirt from your skin. जो भी दिन भर की डर्ट आपके फेस पे है उसे आपको रिमूव करना है। और अगर आप मेकअप का यूज करते हैं, ज्यादा मेकअप यूज करते हैं, तो for that you have to use makeup remover. पहले एक मेकअप रिमूवर यूज कर लीजिए। और, अ, मैं अगर मेकअप अप्लाई करती हूँ, नॉर्मली मैं मेकअप नहीं अप्लाई करती हूँ, बट अगर कभी अप्लाई करती हूँ तो उसे रिमूव करने के लिए I use this Garnier micellar cleansing water. ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है और आप देख सकते हैं मैंने काफी ज्यादा यूज कर लिया है। और अगर मैंने मेकअप नहीं लगाया होता है, लाइक नॉर्मली जब मैं ऑफिस जाती हूँ तो मेकअप का नहीं यूज करती हूँ, तो मैं डायरेक्टली Face Wash पे आ जाती हूँ, तो मैं मेकअप रिमूवर का यूज नहीं करती। तो for, uh, this face wash I have two options. अगर मुझे लगता है कि मेरी स्किन ड्राई है तो for that I use this Wow Skin Science vitamin C foaming face wash. इसका डिटेल में रिव्यू ऑलरेडी मेरी, uh, चैनल पे है, तो आप इसे चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है, इसकी और तारीफ नहीं करूंगी, नहीं करूंगी क्योंकि ऑलरेडी कर चुकी हूँ। और अगर मुझे लगता है कि मेरी स्किन ऑयली तरह से बिहेव कर रही है तो for that I use, uh, Neutrogena deep clean acne foam cleanser. ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। अगर एक्ने की प्रॉब्लम है तो this really works very very nice on your skin. तो हाँ, आप कोई भी Face Wash यूज कर सकते हैं जो भी आपके पास है। अगर आप नेचुरल, अ, इंग्रेडिएंट्स का यूज कर सकते हैं, लाइक सम, अ, पीपल यूज बेसन यूज कर सकते हैं, मैं भी कभी-कभी यूज करती हूँ। लाइक बेसन और, अ, मिल्क को आप मिक्स कर लीजिए और आप उसे यूज कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे से क्लीन करता है वो आपके फेस को। तो चलिए मैं भी जल्दी से Face Wash यूज करके आपके सामने आती हूँ।
तो मैंने Face Wash कर लिया है। जब आप रात को Face Wash करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा फ्रेश फील करते हैं। इसे इस तरह से टैप कर लीजिए and you will feel so fresh, बहुत ही अच्छा लगता है। Okay, so guys, next step is to use toner. तो दोस्तों, Toner जब हम यूज करते हैं तो एक तो उसका ये फायदा होता है कि जो एक्स्ट्रा डर्ट रह जाती है, जो Face Wash नहीं रिमूव कर पाता है, तो जब अगर हम कॉटन के साथ यूज करेंगे तो वो एक्स्ट्रा जो डर्ट होगी आपके फेस पे, जो एक्स्ट्रा मेकअप हो रह जाएगा, तो वो उसे इजीली रिमूव कर देता है और बहुत अच्छे से आपका फेस जो स्किन है बहुत ही अच्छे से क्लीन कर देता है। अलॉन्ग विद that, जो यहाँ पे ओपन पोर्स की प्रॉब्लम, I guess हर दूसरे बंदे को ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है, तो वो ये जो ओपन पोर्स है उसे भी टाइटन करने में बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल कर, हेल्पफुल है। एंड, uh, उसके साथ साथ दोस्तों आपको ग्लो तो प्रोवाइड करेगा ही करेगा। तो अब हम Toner की बात करें, मैं कौन सा Toner यूज करती हूँ। मेरा all time favourite is from Plum. दोस्तों, ये जो वीडियो है, जो भी प्रोडक्ट्स बता रही हूँ, कोई भी कोलैबोरेशन नहीं है किसी के साथ, सभी के सभी प्रोडक्ट्स मैंने अपने ही पैसों से बाय किए हैं। तो ये है प्लम की तरफ से green tea alcohol free toner, बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। और सीरियसली जब मैं इसे जब से यूज कर रही हूँ, टच वुड, जब से यूज कर रही हूँ, मुझे कोई पिंपल नहीं हुआ अपने फेस पे। तो अगर आपको एक्ने की प्रॉब्लम है तो this is really really very nice. और अगर आपकी, अ, स्किन ड्राई है, अगर आपको चाहिए इसे, it helps to hydrate your skin, remove the dullness and dryness, giving it a soft and supple touch. And ये प्रोडक्ट है दोस्तों डाबर गुलाबरी की तरफ से, ये रोज वाटर है और I know rose water सभी जानते हैं। और सबसे अच्छी बात है ये एक स्प्रे फॉर्म में आता है, आपको इस तरह से स्प्रे करना है और आप इसे यूज कर सकते हैं। तो again you have choice, dry skin, combination, oily skin जो है आपकी, आपके पास चॉइस है। ड्राई स्किन है तो आप ये यूज कीजिए डाबर का रोज वाटर, अगर ऑयली स्किन है तो ये यूज कीजिए, अगर एक्ने प्रोन स्किन है तो ये यूज कीजिए। ऑयली स्किन के लिए बहुत अच्छा है। मेरी dry skin along with acne prone skin है, तो still I use this product and ये बहुत ही अच्छे से मुझे रिजल्ट भी देता है। तो चलिए इसे यूज कर देते हैं। For that I have to remove my specs. तो चलिए इस तरह से आप निकालेंगे तो आपको like two to three drops लेनी है और ये बिल्कुल ये देखिए पानी की तरह है, इस तरह से आपको करना है एंड जस्ट इस तरह से डैप कर लीजिए। इस तरह से आप जब प्रेस करते हैं, आराम से प्रेस करना है। जब इसे प्रेस करेंगे तो इससे डीपली आपकी स्किन के अंदर ये प्रोडक्ट जाता है। तो बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। मुझे Toner जो है इसी तरह से ही यूज करना अच्छा लगता है। एंड जैसे ही ये लाइक विद इन सेकेंड्स ये आपके फेस के अंदर चला जाएगा। Now the last and of course my favourite step is to use serum. दोस्तों आप चाहें तो कोई भी serum यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास लाइक like, बाजार से आपको बने बनाए serum मिलते हैं, लाइक मैंने आपको वाव का स्किन serum बताया था एंड लॉरियल का इस तरह से आपको मिल सकता है, और भी बहुत ज्यादा है। बट मुझे जो बहुत ही अच्छे से रिजल्ट देता है वो कौन सा है, बहुत आसानी से आपको घर पे मिल जाएगा, वो क्या है, Alovera gel. आप कोई भी Alovera gel यूज कर सकते हैं। लाइक मुझे ये वाली Tat- Tvam की Alovera gel यूज करना बहुत ही अच्छा लगता है। इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी है and fragrance is also very very nice. आप देख सकते हैं मैं काफी ज्यादा प्रोडक्ट यूज कर चुकी हूँ। और अगर आप चाहें तो पतंजलि की Alovera gel यूज कर सकते हैं। ये केसर चंदन Alovera gel है और इनका एक ग्रीन कलर की जो Alovera gel है वो भी यूज कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं इसकी जो Alovera gel Patanjali के है, इसके I don't know, मैं गिन भी नहीं सकती कि कितनी ट्यूब्स मैंने यूज कर ली हैं आज तक, जब से मुझे पता चला है कि ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। और मैं खुद देखा है कि लिटरली बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। तो मैं कभी ये यूज कर लेती हूँ एंड आजकल मैं ये यूज कर रही हूँ, ये मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है। तो what I use, what I do, मैं इसे डायरेक्टली अपने फेस पे नहीं यूज करती। तो मैं आपको बताती हूँ, ये देखिए, this is the magical ingredient and this is tea tree essential oil. Let me show you. दोस्तों टी ट्री ऑयल के बहुत ही ज्यादा बेनिफिट्स हैं। लाइक मुझे लगता है अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम है तो this is like ये बहुत ही अच्छे से मैजिक की तरह आपके फेस पे वर्क करेगा। But for that you have to be consistent, like you have to use this product on daily basis से रोज यूज करेंगे तभी आप इसका रिजल्ट देख पाएंगे। आप कहोगे आज मैंने यूज किया फिर महीने के बाद या, याद आएगा फिर लगाओगे तो कोई खास असर नहीं करेगा। तो मैंने जैसे आपको बताया कि skin care routine आपको डेली यूज करनी, डेली फॉलो करनी है। लाइक वन मंथ के लिए आप एक, एक ही प्रोडक्ट के साथ जुड़े रहिए, तब आपको पता चलेगा कि क्या ये वर्क करता भी है नहीं। हम क्या करते हैं, एक प्रोडक्ट यूज करते हैं, ओहो ये तो अच्छा नहीं है, चलो छोड़ो, ठीक है। <laughs> तो आपको क्या करना है, एक ही प्रोडक्ट के साथ जुड़े रहिए। तो मैं क्या करती हूँ, मैं इन दोनों को मिक्स करती हूँ और वो एक serum का फॉर्म ले लेता है। तो क्या करेंगे, अगर बहुत आलस आ रहा होता है तो मैं डायरेक्टली जो serum होते हैं बाजार से मिलते हैं, लाइक ये लॉरियल का है, इसे यूज़ कर लेती हूँ, नहीं तो दूसरा वाला यूज़ कर लेती हूँ। ओके, वहाँ बार बार इसलिए देख रही हूँ क्योंकि प्रोडक्ट्स वहाँ <laughs> पड़े हैं। ओके, इसे देखिए इस तरह से मैं ले, इसकी आपको कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ दोस्तों। ये देखिए बहुत ही बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है और बहुत ही अच्छे सी इसकी कंसिस्टेंसी, लाइक थिक कंसिस्टेंसी है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब नाइट में आप ये प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं ना, you feel very very nice. तो इसके साथ मैं क्या करती हूँ, ये tea tree oil, essential tea tree oil, इसके लाइक वन ड्रॉप यूज करती हूँ, ओनली वन ड्रॉप बस। आपको वन ड्रॉप यूज करना है and you have to mix the product. जैसे ही आप टी ट्री ऑयल यूज करेंगे, अगर आप चाहें आपके कोई भी जो स्किन की प्रॉब्लम है, लाइक अगर आपको ड्राइनेस की प्रॉब्लम है या कोई अलग प्रॉब्लम है, तो आप उसकी तरह से अलग अलग एसेंशियल ऑयल यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे मिक्स कर लेंगे एंड इस तरह से आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है। और ये बहुत ही अच्छे से आपकी लाइक आपको अलग से ये अंडर आई क्रीम यूज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से अंडर आई क्रीम का भी काम करती है। ये जो मैंने बनाया है प्रोडक्ट, क्या करके एक Alovera gel यूज़ की है और Alovera gel के अंदर मैंने एक tea tree essential oil mix किया है। तो जो डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है वो भी इसे बहुत अच्छे से फेड करेगी। Again you have to use the product like for one month, उसके बाद ही आप फैसला करेंगे कि क्या वो मतलब काम कर रहा है नहीं, बट सात आठ दिनों में आपको उसका हल्का हल्का रिजल्ट दिखना शुरू हो जाता है। इसको बहुत अच्छे से लगाइए। जब आपको लगेगा कि आपके फेस में अच्छे से स्किन में पेनिट्रेट कर चुकी है तो आपको रुक जाना है एंड इसे अपर स्ट्रोक में कीजिए। हल्का सा मसाज जब अपने फेस को करते हैं तो उसके अलग से ही बेनिफिट होते हैं, ब्लड सर्कुलेशन होती है आपके फेस की, ब्लड की। तो उसके बाद again I wear my specs और ये नैपकिन बहुत गंदा लग रहा है पीछे। अच्छा, तो दोस्तों यही थी मेरी night skin care routine. और लास्ट में फॉर your lips, अभी मैंने लिपस्टिक रिमूव नहीं की है, जस्ट फॉर द वीडियो। <laughs> जैसे आप लिपस्टिक मैं रिमूव करूंगी तो I use this lip balm के लिए मैंने बहुत ज़्यादा lip balm use कर दिया, लाइक डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड से मैंने अलग अलग ब्रांड से अलग अलग lip balm use की है, ट्राई की है, बट हमेशा की तरह दिस इज़ माई फेवरेट. बचपन में मैं ये अप्लाई करती थी, अभी भी यही आपके लिप्स को, अगर आपके बहुत ड्राई चैप्ड लिप्स होते हैं तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। और अगर आप रात को स्क्रब करना चाहते हैं अपने लिप्स को, इसके अंदर हल्क लाइक थोड़ी सी शुगर ऐड कर लीजिए, तो इस तरह से अपने लिप्स को स्क्रब करेंगे तो बहुत अच्छे से वर्क करेगा। और अगर नहीं स्क्रब करना है, डायरेक्टली इसे यूज कर लीजिए। Vaseline तो आप इसे जानते हैं, Vaseline skin protecting jelly original, बहुत अच्छे से ये आपके लिप्स को हाइड्रेट करती है और बहुत सॉफ्ट बना देती है। तो दोस्तों आज की वीडियो यही थी, बहुत ही आ, कम स्टेप्स में मैंने आपको अपना स्किन केयर रूटीन बता दी। ये बहुत अच्छे से वर्क करता है और बताने में टाइम लगा है, बट जब आप इसे रेगुलरली रोज करेंगे तो कुछ ही टाइम लगेगा, लाइक फाइव मिनट्स में आपका स्किन केयर रूटीन खत्म हो जाएगा। दैट्स ऑल. अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो you have to like the video, subscribe कर दीजिए चैनल को, and that's it. Bye bye, take care.